जीवन के मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए रोटी, कपड़ा और मकान की आवश्यकता होती है। इसके लिए भी हमें धन चाहिए। बच्चे को अच्छा एजुकेशन देना है, इसके लिए भी हमें धन चाहिए। और जीवन में यदि उन्नति को आगे बढ़ना है, समाज में पद प्रतिष्ठा बढ़ाना है, तो भी धन की महत्ता सबसे अधिक मानी गई है। आज उसी धन के रहस्य को उजागर करने जा रहे हैं आपके लिए। यदि आपका जन्म वृषभ लग्न पर हुआ है, इस वीडियो को लग्न के आधार पर देखिए, सटीकता ज़्यादा बैठेगी, अन्यथा आप इसे वृषभ राशि के अनुसार तो देख ही सकते हैं। क्या है ऐसा पासवर्ड, क्या है ऐसा रहस्य जिसे आज हम उजागर करने जा रहे हैं? ध्यान दीजिएगा, पैसा तो हम सब कोई कमाते हैं, लेकिन उस पैसे पर कितना हमारा नियंत्रण है, कितना हम उसे बचा पाते हैं और वो पैसा कितना अधिक हमको सुखी जीवन दे पाता है, ये निहित होता है हमारे अर्थ त्रिकोण पर। पराशर मुनि ने हमारे जन्म कुंडली को चार भागों में विभक्त किया है, जिसके आधार पर धर्म त्रिकोण, अर्थ त्रिकोण, काम त्रिकोण और मोक्ष त्रिकोण की व्याख्या उन्होंने की है। और आज हम अर्थ त्रिकोण को समझने वाले हैं, जिसके माध्यम से न सिर्फ आप बहुत अधिक धनवान हो सकते हैं, बल्कि बेशुमार धन दौलत के स्वामी बन सकते हैं। क्या है वो रहस्य, कैसे उसे उजागर किया जाए, किस उपाय से इसको हम अच्छे ढंग से कार्य पर ला करके धन की प्राप्ति कर पाएंगे, आज इसी बात पर हमारी चर्चा होगी। उपाय पर भी हम चर्चा करेंगे। समझिएगा जरा, आपका जन्म वृषभ लग्न पर हुआ है और लग्न ज-, हमारा जन्म है और जन्म के तुरंत बाद जो अगला घर होता है, ये द्वितीय भाव, यही हमारे जीवन का, हमारे परिवार का स्थान होता है। क्यों कहा जाता है कि एक बालक का जन्म हुआ और परिवार में वृद्धि हो गई, एक नए सदस्य की वृद्धि हुई, अर्थात इसका मतलब ये हुआ कि परिवार को तो एक नया सदस्य मिला और आपके जीवन में एक नए परवरिश की प्राप्ति हुई, और इसी कारण से द्वितीय भाव को हमारी परवरिश कही गई है। एक बालक अपने परिवार में ही संस्कार को प्राप्त करता है, इसे ही हम द्वितीय भाव को हमारी स्पीच, हमारी वाणी कहते हैं। और इसी कारण से घर के संस्कार का इफेक्ट उस बालक के वाणी पर पड़ता है। किसी की बातचीत को देख करके आप आकलन लगा सकते हैं कि उसके संस्कार कैसे हैं, और यहीं से प्रारंभ होता है हमारे धन की स्थिति। और इसी हिसाब से इस स्थान को पराशर मुनि ने धन का स्थान कहा है। अब इस धन के स्थान को हम लेते हैं अर्थ त्रिकोण। अब इस अर्थ त्रिकोण के अंतर्गत हमको तीन घर मिलते हैं, एक तो द्वितीय भाव और द्वितीय से पंचम और, और छठे भाव से पंचम। इस हिसाब से ये हुआ हमारा एक त्रिकोण जिसे हम अर्थ त्रिकोण कहेंगे। इसके अंतर्गत द्वितीय भाव, षष्ठ भाव और दसम भाव यहाँ पर समाहित हो गया। तो यहाँ दो, छः, दस ये स्थान हो गया। अब कैसे इसको हम समझते हैं और कैसे इसका यूज करके हम अत्यधिक धन की प्राप्ति करा सकते हैं, इसको बड़े ध्यान से समझिएगा। इस भाव को, धन भाव को रूल करते हैं, तीन नंबर लिखा हुआ है, मतलब इस भाव को रूल करते हैं बुध और इस भाव के कारक होते हैं देवगुरु बृहस्पति। अब यदि जन्म पत्रिका में कहीं पर भी देवगुरु बृहस्पति की स्थिति यदि छठे या दसवें भाव से हो जाए तो इनकी दसम भाव से पांचवी दृष्टि और साथ ही साथ छठे भाव से नौवीं दृष्टि द्वितीय भाव को प्राप्त होगी, जो धन के कारक के दृष्टिकोण से एक महत्वपूर्ण संयोग होगा। अब भाई हमें अपनी जन्म कुंडली की मान लीजिए याद नहीं है या ज्ञात नहीं है, उस हिसाब से आप सिर्फ इतना समझिए कि दूसरे भाव को रूल करते हैं बुध, क्योंकि यहाँ पर तीन नंबर की राशि बनी हुई है। आपके जो वित्त मंत्री हैं वो बुध हो गए। बुध अर्थात बुद्धि, और इसी कारण से वृषभ लग्न पर जिनका जन्म होता है वो जन्म से ही बुद्धिमान व्यक्ति होते हैं। अर्थात उनको वो संस्कार, वो बुद्धिमत्ता, वो, वो वाणी का जो स्पीच है, जो बोलने की क्षमता है, इनको जन्मजात प्राप्त होती है अपने परिवार से। और इसी कारण से हमारा हो या आपका कोई कार्य हो, अपने बातों के माध्यम से, अपने अच्छे ज्ञान के माध्यम से, अपनी बुद्धिमत्ता के माध्यम से हम अपने कार्य क्षेत्र को आगे बढ़ाते हैं और उसी से हमें धन की प्राप्ति होती है। इसलिए धन स्थान का जो महत्व है आपके लिए वो बुध रिप्रेजेंट करता है। इसलिए जब भी किसी से बातचीत करें, सिर्फ बोलना नहीं है, अपनी बुद्धि का यूज़ करके यदि आप बोलते हैं तो वहाँ पर सटीकता ज़्यादा बैठेगी। और वैसे भी ये जो स्वभाव है आपके अंदर पहले से ही समाहित होगा। यदि मान लीजिए कोई कुंडली में ग्रहों की स्थिति के अनुसार यदि ऐसा नहीं हो पाता तो इसको सुधार करना ही धन का प्रथम स्थान आपका महत्वपूर्ण हो गया, आप ऐसा जानिएगा। अब आते हैं धन त्रिकोण के दूसरे घर पर। ये स्थान है छठा घर। छठे घर पर सात नंबर की राशि लिखी हुई है। सात नंबर अर्थात शुक्र। इस भाव को जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो शुक्राचार्य जी महाराज कर रहे हैं। अब इस स्थान को हम कहते हैं प्राप्ति का स्थान। ये धन का स्थान तो ये प्राप्ति का स्थान। अब प्राप्त हमको कैसे होना है भाई? आप और हम यदि कोई सर्विसेज किसी को प्रदान करते हैं और उसी के माध्यम से हमें प्राप्त होता है, चाहे धन की प्राप्ति हो या कोई हमको बदले में सेवाएं प्राप्त हो। इसीलिए पराशर मुनि ने छठे भाव को प्राप्ति का स्थान कहा है। परंतु यही वो स्थान है जो हमारे रोग ऋण रिपु का स्थान होता है। अर्थात छठा भाव हमारे रोग का है। आप समझिए जरा, यहाँ धन के त्रिकोण पर छठे भाव रोग का क्या सवाल?
तो जब किसी का स्वास्थ्य यदि बिगड़ जाए तो एक बार यदि वो व्यक्ति हॉस्पिटल पहुंच जाए तो कितना सारा धन वहां पर चला जाता है जो हमने संग्रह किया था। और इसीलिए द्वितीय भाव जो संग्रह धन का होता है तो कहीं ना कहीं उसका लिंक बना हुआ है छठे भाव से, अर्थात आपके संग्रहित धन पर सेंध लग सकता है स्वास्थ्य का। कैसे उसको ठीक रखना है अभी उस पर चर्चा होगा। दूसरा पॉइंट है, इसी स्थान को हम कहते हैं शत्रुओं का। यदि हमारे शत्रु अधिक हैं या फिर ये समझिए कि हमारे प्रतिद्वंदी अधिक हैं, आप जिस फील्ड में काम कर रहे हैं आपकी मेहनत का यह स्थान होता है, आप जहां पर काम कर रहे हैं जो फील्ड है आपका काम करने का, यदि वहां पर आपके शत्रु आपके विरोधी आपको परास्त कर पाते हैं और आप उनसे आगे नहीं बढ़ पाएंगे तो स्वाभाविक सी बात है कि आपकी सैलरी आपका इनकम उनसे कम ही रहेगा। तो इस हिसाब से हमेशा जो छठा भाव है वो शत्रुओं का होता है। कैसे उसको बैलेंस रखना है इसको आप जानिएगा। यही वो स्थान है जो हमारे दैनिक रूटीन को दिखाने वाला स्थान है। मतलब हम दैनिक दिनचर्या पर क्या काम करते हैं। चूंकि सात नंबर की राशि है, सात नंबर की राशि को बैलेंस की राशि कही गई है। एक ऐसा स्थान है जिसे संतुलन बनाने को कहा जाता है सात नंबर की राशि। और इसी कारण से हमें अपने कोई भी लोन है उसको बैलेंस बना करके रखना है। यदि ऑलरेडी एक लोन चल रहा है, दूसरे लोन लेने की आवश्यकता नहीं है, या फिर उस लोन के लिए हमको ध्यान रखना होगा कि यदि मैं सेफ जोन में हूं तभी तो उस लोन के लिए आगे बढ़ूं, अन्यथा रुक जाऊं। यही स्थान स्वास्थ्य का सात नंबर की राशि हो गई, स्वास्थ्य का हमारा रोग का घर हो गया। अब यहाँ पर सात नंबर हो गया, अर्थात ये हमारे कम्युनिकेशन को भी दिखाता है कि हम सामने वाले के लिए अपने अपने व्यवहार से, अपने बोलचाल की भाषा से उनसे ज़्यादा जब हम टैलेंटवान बन जाते हैं तो ये छठा घर हमारा प्रभावी हो जाता है। सप्तम भाव आपके मित्रों का होता है, आपके जीवन साथी या जीवन संगिनी का होता है, जहाँ पर सात नंबर है। इसलिए जब भी आपको कोई प्रॉब्लम आए तो आपके मित्र और आपकी पत्नी या आपके पति, उनके द्वारा उस प्रॉब्लम को हल किया जा सकता है। या फिर यूं समझें कि उनके संग आपका रिलेशन सही यदि होता है तो आपको प्राप्ति की संभावना कई गुना बढ़ जाएगी। अब आते हैं दसम भाव पर, जो इस अर्थ त्रिकोण का मुख्य बिंदु है। इस स्थान को कहा जाता है दसम भाव और इस भाव को रूल कर रहे हैं, ग्यारह नंबर की राशि लिखी है, अर्थात शनिदेव इस स्थान को रूल करते हैं। अब शनि के विषय में आप सब जानते हैं, स्वयं कैरियर के कारक होते हैं शनिदेव, और यदि आपके कैरियर के घर पर ही वो बने हुए हैं, शनि का एक स्वभाव है हार्ड वर्क, कड़ी मेहनत कराते हैं शनिदेव, और उसके पश्चात ही हमें धन की प्राप्ति या हमारे कार्य में सक्सेस देते हैं। अब यहाँ से यदि कार्य में सक्सेस मिल गया तब जाकर के हमें इसका लिंक बना हुआ है धन से, अर्थात हमें धन अपने काम से प्राप्त होना है। इसलिए कार्य में हो सकता है कि कोई विलंब हो जाए, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता कि आपको उस कार्य में सफलता न मिले।
दूसरे तरफ 11 नंबर की जो राशि है काल पुरुष में इनकम भाव को रिप्रेजेंट करती है। इसी कारण से जो हम काम करते हैं उसमें इनकम की प्राप्ति भी ऐसे लोग बेशुमार करते हैं। डिपेंड करता है कि द्वितीय भाव के स्वामी, दसम भाव के स्वामी का प्लेसमेंट कैसा है आपके चार्ट में। यदि वहां अनुकूल स्थिति है तो निरंतर मानिए कि बेशुमार धन दौलत के स्वामी हम बन सकते हैं, हम अपार धन की प्राप्ति करा सकते हैं। अब शनि क्या मांगते हैं? शनि हमको पैसेंस मांगते हैं, हमको हमको बोलते हैं धैर्य रखो, धीरज धर्म मित्र अरुनारी, आपद काल परखिया चारी। ये जो चौपाई है, ये जो सूत्र है, वो आपके लिए सटीक बैठता है। एक तो धीरज, शनि आ गए कि धैर्य रखना है, धीरज धर्म मित्र, हमने कहा कि मित्र अरु नारी, अर्थात इन सभी के सपोर्ट से हम अपने धन को कई गुना आगे बढ़ा सकते हैं। अब आते हैं कि कैसे इस त्रिकोण को हमेशा एनर्जिक रखा जाए, इनसे लाभ लिया जाए। तो ध्यान दीजिएगा, इस भाव को द्वितीय भाव जो कि संचित जमा पूंजी का है, हम कमाएं कितना भी, लेकिन यदि धन हमें संग्रह रखना है अपने पास, तो इसके लिए कहा गया है 3 नंबर होता है बुध का, और बुध का स्थान होता है कोई बैंक। इसलिए जहां पर बैंक है वहां आपको बीच-बीच में जाकर के घूम कर, कुछ काम भी नहीं है तो घूम करके एक बार आ जाइए, इससे आपका द्वितीय भाव मजबूत होगा। जो बैंकर हैं या जो अकाउंट्स वाले हैं या जो सीए हैं, और विशेष करके जो बुआ, बहन और बेटी हैं, ये सब भी बुध ही इन सबको रिप्रेजेंट करते हैं। उनके संग आपके रिलेशन अच्छे होने चाहिए, आपका धन भाव मजबूत हो गया। इसके अलावा 3 नंबर की राशि है बुध है, श्री गणेश जी की आराधना करना, श्री गणेश जी के मंत्रों का जाप करना आपके लिए धनदायक सिद्ध होगा। क्योंकि ये एक ऐसा स्थान है जहां पर हमारे संग्रह धन के साथ साथ हमारे बोलचाल में, तो बोलचाल में ही हमको कोई मंत्रों का जाप हम कर सकते हैं। विशेष तौर पर गणपति जी के मंत्र का जाप हम कर सकते हैं। घर का जो ईशान दिशा है वहां पर किसी गणपति जी की फोटो लगाइए और ऐसी मुद्रा पे होने चाहिए भगवान श्री गणेश जी जहां पर मुस्कुराता हुआ सुंदर उनका वदन हो। और इस हिसाब से यदि हम ईशान दिशा को महत्वपूर्ण रख पाते हैं, ईशान दिशा को स्वच्छ और साफ रख पाते हैं, तो निश्चय मानिए ये बुध आपके लिए एक अनुकूल प्रभाव देगा। और हाँ, ईशान दिशा में ही कोई ना कोई एक पौधे जरूर लगाइएगा, क्योंकि इस बुध का कनेक्शन वनस्पति से होता है, ग्रीन कलर माना गया है। और इसलिए यदि वहाँ पर कोई गमले रखते हैं, खासकर माता तुलसी को यदि वहाँ पर रख पाते हैं, तो ये हमारे लिए बहुत अधिक धनदायक सिद्ध होगा। उम्मीद है आप सबने इसे समझा, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।